Hello everyone, welcome you all. बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का। आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इशू डिस्कस करने वाले हैं, एग्रीकल्चर से रिलेटेड है और ये इंपॉर्टेंट इसलिए है कि आज भी हमारे देश की 50 टू 60 परसेंट जो पॉपुलेशन है वो डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली एग्रीकल्चर पे डिपेंड करती है। मतलब उनका एम्प्लॉयमेंट, उनकी रोजी रोटी, उनका पेट बेसिकली एग्रीकल्चर से भरता है। और अभी आपने देखा कि जो इकोनॉमिक क्राइसिस आई है, जहां पे हमारी जीडीपी 24% हो गई है, वहां पे एग्रीकल्चर ही एक सेक्टर है कि जो कि पॉजिटिव में था, जहां पे ग्रोथ देखी गई थी, इसीलिए हमको कृषि प्रधान देश भी कहा जाता है। ये बिल इसलिए भी इंपॉर्टेंट है कि हम में से, आप में से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके पिताजी खेती करते हैं, तो हम सभी को इस बिल को जानना चाहिए, इसके लीगलिटी को जानना चाहिए। बट अनफॉर्चुनेटली जो हमारा देश है, इसमें जो सरकार है उसको बिल का केवल और केवल पॉजिटिव पॉइंट्स दिखता है, और जो यहाँ पे ऑपोजिशन है उसको किसी भी बिल का केवल और केवल नेगेटिव पॉइंट दिखता है। तो सरकार उसका पॉजिटिव पॉइंट बताती है, अपोजिशन उसका केवल और केवल नेगेटिव पॉइंट बताता है। और मीडिया का भी कुछ वैसा ही हाल है, जो सरकार को सपोर्ट कर रहे होते हैं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, वो केवल पॉजिटिव पॉइंट आपको बताएंगे, जो सरकार के अपोज में होंगे वो केवल नेगेटिव पॉइंट्स बताएंगे। तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि जो ऑर्डिनेंस है उसकी लीगलिटीज क्या हैं, आप पढ़े लिखे हो उसको समझो और लोगों को भी समझाओ। तो बेसिकली हम यहाँ पे डिटेल में इसको डिस्कस करेंगे और ये देखेंगे कि जो किसान हैं वो प्रोटेस्ट क्यों कर रहे हैं, और मोस्टली उसमें हम देख रहे हैं कि केवल पंजाब और हरियाणा के किसान ज़्यादा प्रोटेस्ट कर रहे हैं। वैसे प्रोटेस्ट हर जगह हो रहा है, बट मेजोरिटी में पंजाब और हरियाणा के किसान ही क्यों प्रोटेस्ट कर रहे हैं, उनका जो डिमांड है, उनकी जो कंसर्न है वो कितना वैलिड है, क्यों सरकार अगर ये कह रही है कि इससे किसानों का फायदा है तो उनका कंसर्न सुनने के लिए सरकार तैयार क्यों नहीं है, क्या प्रॉब्लम है, इन सारी चीज़ों को हम समझने की कोशिश करेंगे डिटेल में। पहले एक वर्ड यहाँ पे आया है, इसको थोड़ा सा जान लेते हैं कि ऑर्डिनेंस क्या होता है। बेसिकली जब कभी भी हमारी पार्लियामेंट फंक्शन नहीं कर रही होती है, मतलब उसका सेशन नहीं चल रहा होता है और सरकार को लगता है कि कोई इंपॉर्टेंट रूल है उसको हमको लाना चाहिए, तो वो बेसिकली ऑर्डिनेंस के फॉर्म में आता है, कैबिनेट का अप्रूवल चाहिए होता है और प्रेसिडेंट की साइन के बाद वो रूल बन जाता है। बट इसकी कुछ टाइम ड्यूरेशन होता है, अगर इसको पार्लियामेंट से पास नहीं करवाया गया तो ये ऑटोमेटिकली स्क्रैप हो जाता है। तो कोई भी रूल हमारे देश में तभी बनता है जब उसको पार्लियामेंट पास करती है, और यही एक डेमोक्रेसी की अच्छी बात भी है कि कोई भी रूल आए तो एटलीस्ट उस पर डिबेट होना चाहिए, लोगों को पता चलना चाहिए कि अपोजिशन क्या सोचता है, सरकार क्या सोचती है, वहां से हमको सारी चीजें पता चलती हैं। बट ऑर्डिनेंस लाना पड़ता है कभी-कभी जब पार्लियामेंट फंक्शन में नहीं होती है तो। तो इस पे भी कंसर्न है, वो सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को।
Before starting the lecture, this is the humble request to all of you, follow Manu Academy on the different platform. अगर आपको इन वीडियो के पीडीएफ चाहिए तो आप मुझे Telegram पे ज्वाइन कर सकते हैं, आप मुझे Instagram और Facebook पे भी फॉलो कर सकते हैं। अगर आप मुझसे पर्सनली जुड़ना चाहते हैं तो आप मेरे Twitter और Instagram के आईडी को फॉलो कर सकते हैं।
तो चलिए हम बिल्स को एक एक करके डिस्कस करेंगे। जो हमारी फर्स्ट बिल है the farmers produce trade and commencement bill 2020।
बेसिकली ये बात करते हैं प्रमोशन एंड फैसिलिटेशन से रिलेटेड। किस टाइप का प्रमोशन एंड फैसिलिटेशन है ये, यहाँ पे एक एग्जांपल लेते हैं और समझते हैं। सपोज करिए आप एक किसान हो, आप कुछ उगाते हो, तो आपके पास कितने ऑप्शन हैं, जो उगाई हुई चीज है अगर उसको आप बेचना चाहते हो मार्केट में तो कहां कहां बेच सकते हो। अगर आप छोटे किसान हो तो आप क्या करोगे, गांव में जो एग्रीगेटर होते हैं जिसे आप बनिया कहते हो बेसिकली, जो आपका सामान खरीदते हैं आपसे किसी प्राइस पे और फिर क्या करते हैं वो मंडी में ले जाके बेचते हैं। तो एक तो हो गया एग्रीगेटर। आप थोड़े बड़े किसान हो, आपके पास थोड़ा ज्यादा अनाज है, आप सस्टेन कर सकते हो, ट्रांसपोर्ट कर सकते हो उसको, तो आप उसको मंडी में बेच सकते हो। कहाँ बेच सकते हो आप उसे? मंडी में। थोड़े से पढ़े लिखे लैंग्वेज में बात करें तो इसे हम कहते हैं एपीएमसी। एपीएमसी मतलब होता है agriculture produce livestock market. Basically इसको सिंपल भाषा में हम मंडी कहते हैं। एपीएमसी एक्ट है ये, बेसिकली गवर्नमेंट का एक्ट है। ये प्रॉपर फॉर्मेट होता है कि वहां पे किसान बेच सकता है, उसकी क्वालिटी टेस्ट की जाती है और यहाँ पे एजेंट्स बैठे होते हैं। एजेंट्स मतलब आप वो फर्जी एजेंट मत समझ लो, उनको गवर्नमेंट लाइसेंस प्रोवाइड करती है कि आप खरीद सकते हो। जिनके पास लाइसेंस होता है केवल वही एपीएमसी में सामान खरीद सकते हैं, बाकी लोग नहीं खरीद सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपनी सामान ले जाके बेच सकते हो। ढेर सारे एपीएमसी के एजेंट्स होते हैं, वहां पे आपको प्राइस लगाई जाती है, बोली लगाई जाती है कि मैं इतने रुपए में खरीदूंगा, मैं इतने रुपए में खरीदूंगा। तो एक तरह से किसान को एक जेन्युइन प्राइस भी मिलता है। और यहाँ पे जो एजेंट होते हैं वो गांव घर के होते हैं, पहचान भी होती है, तो किसान का एक ट्रस्ट भी होता है कि ये पैसा लेके नहीं भाग सकता। ये सारी चीजें होती हैं। तो एक तो एपीएमसी में बेच सकते हैं, इसका एक प्रॉपर फ्रेमवर्क होता है। दूसरी चीज, अगर किसी किसान को यहाँ पे नहीं बेचा गया, सपोज करिए कुछ ज्यादा प्रोडक्शन हो गया, एपीएमसी वाले उसको खरीद नहीं रहे हैं, तो इसको कौन खरीदेगा? इसको गवर्नमेंट खरीदेगी। मतलब एक है food corporation of India, FCI. तो ये एक श्योरिटी देता है, एफसीआई एक श्योरिटी देता है कि अगर कोई आपका सामान नहीं खरीदेगा, किसान का नुकसान नहीं हो, इसलिए यहाँ पे एक प्राइस फिक्स किया जाता है जिसे हम कहते हैं मिनिमम सपोर्ट प्राइस। तो किसान के पास एक श्योरिटी है कि अगर कोई आपका माल नहीं खरीदेगा तो इसे खरीदेगा food corporation of India, MFC. तो आपने देखे होंगे कि फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया खरीदता है, बहुत सारे इनके स्टोर्स होते हैं जहां पे इसको स्टोर किया जाता है और उसी को बेसिकली आपने देखा होगा कि एक रुपया दो रुपया किलो पे बेचा जाता है राशन कार्ड पे हिसाब से। तो ये सारा पूरा प्रोसेस होता है, यहां से आप खरीद और बेच सकते हो। सरकार इसको चेंज करने की कोशिश कर रही है। सरकार का कहना है कि यहां पे जो किसान है उसके साथ बार्गेनिंग होती है, उसको अच्छा प्राइस नहीं मिलता है। क्यों अच्छा प्राइस नहीं मिलता है? सरकार ये कहती है कि यहां पे जो एजेंट हैं, बेसिकली एजेंट क्या करते हैं, किसान का माल ऐने पौने भाव में खरीद लेते हैं, ये एक यूनियन बना लेते हैं और कह देते हैं कि सरो-, सपोज ओनियन आती है मार्केट में, बटाटा आती है, तो सभी कह देते हैं कि सभी लोग जाएंगे केवल दस रुपया किलो प्राइस लगाएंगे। अब किसान क्या है, उसके पास तो पैसे का अभाव होता है, वो बहुत दिन तक अपना सामान स्टोर नहीं कर सकता क्योंकि वो भी सड़ जाएगा।
तो किसान क्या करता है, मजबूर होकर या तो इसको बेच देगा या तो एमएसपी पे बेच देगा। एमएसपी भी बहुत ज्यादा प्राइस देती नहीं है, जो आपकी टोटल लागत होती है उससे थोड़ा सा ऊपर गवर्नमेंट इसलिए खरीद लेती है कि किसान का नुकसान नहीं हो, किसान सुसाइड ना करें। तो एमएसपी से बेचने से अच्छा लोग क्या करते हैं, यहीं पे प्रीफर करते हैं, बेच देते हैं। तो गवर्नमेंट ये कह रही है कि ये लोग कमीशन खाते हैं, बिल्कुल सही बात है। यहाँ पे जेन्युइनली अगर हम कहें तो दो से तीन परसेंट का कमीशन होता है, बट इनडायरेक्टली ये दस से बीस परसेंट का कमीशन खाते हैं किसान से। अब ये क्या करते हैं, ये खरीद के बड़े फॉर्म को बेच देते हैं। जैसे मान लीजिए कोई चिप्स बनाने वाली कंपनी है तो यहां से ये इसको आलू बेच देंगे, कोई बिस्किट बनाने वाली कंपनी है तो उसको गेहूं बेच देंगे। बट किसान इसको डायरेक्टली नहीं बेच पाता है, क्योंकि एक यहाँ पे लीगल फ्रेमवर्क बना हुआ है कि कौन खरीद सकता है कौन नहीं खरीद सकता है, उसको आपको लाइसेंस बनवाना पड़ेगा। यहाँ पे एक प्रॉब्लम और है कि आप अपने स्टेट से दूसरे स्टेट में जाके नहीं बेच सकते, उसके लिए भी आपको डॉक्यूमेंटेशन की जरूरत पड़ती है। गवर्नमेंट ये कह रही है कि हम ये सारी चीजें हटाना चाहते हैं, हम इसको भी हटा देंगे, एजेंट को भी हटा देंगे। अब एजेंट को गवर्नमेंट हटाएगी तो एजेंट को तो प्रॉब्लम होगा ही, क्योंकि इसकी रोजी रोटी जा रही है। दूसरी बात ये कह रहे हैं कि हम किसान को डायरेक्टली इससे कनेक्ट कर देंगे, जो भी यहाँ पे कंज्यूमर है, जो कंज्यूम कर रहा है, किसान डायरेक्टली उसको बेच सकता है। हम इसके लिए वेबसाइट बना देंगे, प्लेटफॉर्म तैयार कर देंगे जहां पे किसान खुद को रजिस्टर कर देगा, ये लोग डायरेक्टली इससे कनेक्ट होकर खरीद लेंगे। आपको सुनने में ये सारी चीजें बहुत अच्छी लग रही होंगी कि ये तो बल्कि किसान के फायदे की चीजें, इसमें किसान को प्रॉब्लम क्या हो सकता है। किसान को यहां पे एक प्रॉब्लम है कि ट्रस्ट प्रॉब्लम बेसिकली हम कह सकते हैं। किसान को ऐसा लग रहा है कि गवर्नमेंट यहां पे एमएसपी को खत्म करना चाह रही है। अब गवर्नमेंट का इस पे रिप्लाई आया है कि भाई हम एमएसपी को खत्म नहीं करना चाह रहे हैं। अपोजिशन वाले भी कह रहे हैं कि गवर्नमेंट इसको एमएसपी को खत्म करना चाह रही है, मगर सरकार लिटरली सामने से कह रही है कि हम एमएसपी को खत्म नहीं करना चाह रहे। तो आप सोचोगे कि लोग प्रोटेस्ट क्यों कर रहे हैं? मेजर कंसर्न ही यही है, लोगों का ट्रस्ट नहीं है सरकार पे। लोग ऐसा सोच रहे हैं कि अगर मान लीजिए यहां पे मार्केट को ओपन कर दिया जाता है तो सरकार कल को यह कह देगी कि आपके खरीदने के लिए ये लोग हैं, आप इनको बेचो, हमारे पास जरूरत नहीं है इसलिए हम नहीं खरीद पा रहे हैं, हमारे पास स्टोरेज नहीं है, हमारे पास जो स्टोरेज है उसमें तो ऑलरेडी अनाज पड़ा हुआ है, सड़ रहा है। अभी ये श्योरिटी थी कि कोई आपका अनाज नहीं खरीदेगा तो हम खरीदेंगे। स्टिल अभी गवर्नमेंट भी यही कह रही है कि अगर कोई नहीं खरीदेगा तो हम खरीदेंगे, बट लोगों का ऐसा मानना है, क्योंकि गवर्नमेंट का अभी एक ऐसी आप कह सकते हो ना कि छवि बन गई है कि ये कॉर्पोरेट सेक्टर के लिए काम कर रही है, ऐसा एक छवि बन गई है, इसलिए लोगों को, किसानों को ट्रस्ट नहीं हो रहा है। वो बेसिकली यही सोच रहे हैं कि चूंकि कॉर्पोरेट को इस सेक्टर्स में लाने हैं इसलिए गवर्नमेंट यहाँ पे इनको हटाना चाह रही है, एमएसपी को बेसिकली हटाने के लिए सारी चीजें कर रही है गवर्नमेंट, बैक साइड से वो एमएसपी को हटा देंगे। दूसरी चीज, यहाँ पे जो स्टेट गवर्नमेंट है उसका भी एक कंसर्न है, क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट ये जो मंडी होती है वहां पे थ्री परसेंट से लेके सिक्स परसेंट तक, एट परसेंट तक इवन पंजाब में टैक्स लगाती है। तो वहां से गवर्नमेंट को, मतलब स्टेट गवर्नमेंट को भी कुछ प्रॉफिट होती है। तो ये कंसर्न स्टेट गवर्नमेंट का भी है, तो स्टेट गवर्नमेंट भी इसका अपोज कर रही है, बट स्टेट गवर्नमेंट खुल के अपोज इसलिए नहीं कर पा रही है इस स्पेसिफिकली टैक्स पे कि लोग कहने लगेंगे कि अपने फायदे के लिए। तो स्टेट गवर्नमेंट भी यही कह रही है कि एमएसपी का प्रॉब्लम हटा देगी गवर्नमेंट। गवर्नमेंट श्योरिटी दे रही है बार बार कि हम एमएसपी को नहीं हटाएंगे, फिर भी लोग यही कह रहे हैं कि एमएसपी को हटाने के लिए गवर्नमेंट ऐसा कर रही है। तो हम ये कह सकते हैं कि बेसिकली यहाँ पे एक ट्रस्ट गैप है गवर्नमेंट के बीच में और किसान के बीच में। दोनों लोगों को बैठना चाहिए, समझना चाहिए कि ये सारी चीजें हैं। तो बेसिकली यहाँ पे जो टोटल कंसर्न है, फर्स्ट जो ऑर्डिनेंस है, फर्स्ट जो बिल है, उसमें एमएसपी का ही है। और ये एमएसपी का कंसर्न सबसे ज्यादा पंजाब और हरियाणा में ही है। बहुत सारे स्टेट के तो किसान ऐसे हैं जिनको पता भी नहीं एमएसपी क्या होता है, उन्होंने यूज भी नहीं किया। जैसे यूपी के किसान की हम बात करें तो यूपी में भी वेस्ट रीजन में प्रोटेस्ट हो रहे हैं, बट जो ईस्ट रीजन है वहां पे जितना प्रोडक्शन होता है उतना तो कंज्यूम हो जाता है, उनका पड़ोसी खरीद लेता है उसी प्राइस पे या ज्यादा प्राइस पे, तो वो उनको मार्केट जाना ही नहीं पड़ता, इवन मंडी भी नहीं जाना पड़ता, गवर्नमेंट के पास एमएसपी पे भी नहीं जाना पड़ता। बट जो हरियाणा एंड पंजाब है वहां पे बहुत ह्यूज अमाउंट में प्रोडक्शन होता है, बहुत ही फर्टाइल लैंड है, रिवर लैंड कहते हैं वहां पे बहुत सारी रिवर्स हैं, तो वहां पे प्रोडक्शन ज्यादा होता है। इतना ज्यादा प्रोडक्शन होता है कि मंडियों में वो खपत नहीं हो पाता है। तो यहां पे आप देखोगे कि 50% से लेके 60% जो टोटल प्रोडक्शन है हरियाणा और पंजाब का, वो गवर्नमेंट को खरीदना पड़ता है मजबूरी में, क्योंकि वो मंडियों में बिक नहीं पाता है। तो यहां का जो किसान है उसको एमएसपी एटलीस्ट एक श्योरिटी देती है एमएसपी कि कोई नहीं खरीदेगा तो हम आपका खरीदेंगे, इसलिए उसका बहुत बड़ा कंसर्न है कि गवर्नमेंट अगर एमएसपी घटा देगी तो हमारे अनाज तो हमारे पास ही सड़ जाएंगे, वो बिकेंगे ही नहीं। इसलिए ये ज्यादा प्रोटेस्ट आपके पंजाब और हरियाणा में हो रहा है, क्योंकि वहां के लोग एमएसपी का फायदा उठाते हैं। बाकी सारे स्टेट में एमएसपी का उतना बड़ा इशू है नहीं, इसलिए कम प्रोटेस्ट हो रहा है। बट दूसरे इशू हैं, हम आगे उन सारे इश्यूज को डिस्कस करेंगे। अब हम मूव करते हैं हमारा जो नेक्स्ट बिल है, नेक्स्ट बिल है the farmer empowerment and protection agreement for the price insurance and the farm service bill 2020। पहले यह समझ लेते हैं कि यह बिल क्या चीज फैसिलिटेट करेगी, फिर समझेंगे कि इस बिल का जो फैसिलिटेशन है उसमें कंसर्न क्या है। तो यहां पे बेसिकली एक नेशनल फ्रेमवर्क बनाया जाएगा, एक राष्ट्रीय फ्रेमवर्क बनाया जाएगा, जिसमें जो किसान है, जो फार्मर है, उसको बेसिकली जो भी कंज्यूमर है, चाहे वो होलसेलर हो, रिटेलर हो, या बड़े बिजनेसमैन हो, या फिर बड़ी जो कंज्यूम करने वाली कंपनी है, जैसे हमने एग्जांपल लिया था कि बिस्किट बनाने वाली कंपनी को गेहूं चाहिए, जैसे हमने कहा था मैगी बनाने वाली कंपनी को गेहूं चाहिए, जैसे चिप्स बनाने वाली कंपनी को बटाटा चाहिए, आलू चाहिए, इसी तरीके से बहुत सारी चीजें हैं। तो ये जो कंपनी है या रिटेलर हैं, बड़े बिजनेसमैन हैं, होलसेलर हैं, इन सभी को एक फ्रेमवर्क के थ्रू किसान से कांटेक्ट कराया जाएगा, एक फ्रेमवर्क बनेगा इनके बीच में कि ये डायरेक्टली किसान से अपना माल खरीद पाएं। अब आप सोचोगे कि ये तो बहुत अच्छी चीज़ है, इसमें किसान को क्या प्रॉब्लम है, तो वो भी हम डिस्कस करेंगे कि यहाँ पे किसान को प्रॉब्लम क्या है। इसमें एक फैसिलिटेशन और दिया जाएगा किसान को कि किसान को उत्तम किस्म के बीज प्रोवाइड कराए जाएंगे, उनको टेक्नोलॉजी प्रोवाइड कराई जाएगी कि आप किस तरीके से खेती करो। ये सारा चीज करने के पीछे गवर्नमेंट का इंटेंशन ये है कि बेसिकली यहाँ पे एफडीआई को या फिर प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को प्रमोट करना है कि आप एग्रीकल्चर सेक्टर में जाओ। यहां पे एक टर्म निकल के आता है कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड फार्मिंग का। अब ये कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड फार्मिंग क्या है, एक एग्जांपल से समझाता हूं आपको। सपोज कर लीजिए कि यहां पे एक बिस्किट बनाने वाली कंपनी है, ये कंपनी बिस्किट बनाती है, ये पंजाब के जो किसान हैं उनसे कांटेक्ट करती है या गुजरात के किसान से कांटेक्ट करती है कि आप लोग ना मेरे कहने पे आप गेहूं बोना शुरू करो। तो यहां पे एक प्रोविजन बनाया गया है कि ये किसान इस कंपनी के साथ लीगल तरीके से एक बॉन्डिंग कर सकते हैं, एक एग्रीमेंट साइन कर सकते हैं। अब जब ये कंपनी कह रही है कि आप गेहूं उगाओ, तो एक कॉन्ट्रैक्ट होगा किसान और इसके बीच में कि जो भी गेहूं ये किसान उगाएगा उसको जो मार्केट प्राइस पे, मार्केट प्राइस पे ये कंपनी उसको खरीदेगी, ये पहले से, मतलब गेहूं लगाने से पहले ही ये कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा कंपनी और किसान के बीच में। अब आप सोचोगे तो बहुत अच्छा है यार, किसान को लगाने से पहले ही कॉन्ट्रैक्ट मिल जाएगा। यहां पे किसान को प्रोटेक्शन भी दिया गया है कि मान लीजिए आपने फसल लगा लिए, आपकी फसल वेस्ट हो गई, मौसम खराब हो गया, प्रोडक्शन घट गई, फलाना हो गया, ढेंका हो गया, जो भी हो गया, अगर कॉन्ट्रैक्ट में वो सब मेंशन है कि इस प्राइस पे खरीदा जाएगा, पर हेक्टेयर में ये भी मेंशन है कि इतना प्रोडक्शन होता है तो इतने प्रोडक्शन के हिसाब से इतना हेक्टेयर आपने लगाया तो पूरी कंपनी खरीदेगी। अगर ये सारा चीज लीगल फ्रेमवर्क में आप दोनों के कॉन्ट्रैक्ट में मेंशन है तो आपका प्रोडक्शन हो ना हो, कम हो ज्यादा हो, सीजन खराब हो गई, बारिश हो गई, नुकसान हो गया, ये सारा बियर कौन करेगा? कंपनी करेगी, आपको नहीं करना पड़ेगा। अब आपके मन में सवाल आएगा, यार ये तो बड़ी मजेदार चीज है, किसान को फायदे ही फायदे हैं, फिर ये लोग प्रोटेस्ट क्यों कर रहे हैं यार, इतनी बढ़िया चीज तो हो रही है, आपको टेक्नोलॉजी मिल रही है, आपको उन्नत किस्म के बीज मिल रहे हैं, आपको खरीदने के लिए गारंटर मिल रहे हैं, फिर क्या प्रॉब्लम है? अब यहां पे प्रॉब्लम यह है कि जो गवर्नमेंट ने यहां पे लीगल बॉन्डिंग बनाया है, इसमें डिस्प्यूट भी तो हो सकते हैं ना। कभी मान लो डिस्प्यूट हो गया, कंपनी ने कुछ एग्रीमेंट दिया, किसान ने कुछ दिया, दोनों के बीच में एग्रीमेंट, तो डिस्प्यूट तो हो ही जाता है ना यार। देखो लॉ तो है ना कि किसी को मारोगे तो आपको जेल होगी, मगर फिर भी लोग मार रहे हैं कि नहीं मार रहे हैं? मार रहे हैं ना, तो डिस्प्यूट तो कहीं भी आ सकता है। तो किसान ये कह रहे हैं कि यहां पे जो डिस्प्यूट होगा उस डिस्प्यूट को रिजॉल्व करने के लिए पहले किसान सिविल कोर्ट जा सकते थे। कहां जा सकते थे? Civil court. और आपको पता है कि हमारे देश में अगर कोई इंस्टीट्यूशन है जिसमें लोगों का फेथ है तो केवल और केवल कोर्ट है जिसमें लोग भरोसा करते हैं। बाकी लोगों को सरकार के ऊपर भरोसा नहीं है, लोगों को पुलिस के ऊपर भरोसा नहीं है, लोगों को तहसील में भरोसा नहीं है। बाकी जो इंस्टीट्यूशन है उसमें लोगों को भरोसा बहुत कम है, क्योंकि उन्होंने ऐसे कारनामे किए हैं। अब सरकार ने जो यहाँ पे डिस्प्यूट मैनेजमेंट सिस्टम है, मैकेनिज्म जो बनाया है, उसमें बहुत ज्यादा जो ब्यूरोक्रेट्स हैं उनको इंपावर कर दिया है। सरकार ने यह कहा कि यहां पे अगर कोई डिस्प्यूट होता है, लीगल डिस्प्यूट, मान लीजिए फार्मर और कंपनी के बीच में, तो ये डिस्प्यूट एसडीएम साहब तहसील लेवल पे समझाएंगे, मतलब ब्यूरोक्रेट्स डीएम साहब इसको रिजॉल्व करेंगे। तो यहां पे किसानों का कंसर्न ये है कि ये जो मैकेनिज्म है ना, इसमें तो किसान कंपनी से लड़ ही नहीं सकता है। मान लीजिए कल की कंपनी कह देती है कि भाई हम तो दिवालिया घोषित हो गए। अरे आप सोच के देखो यार कि बैंक से कंपनी लोन लेती है, वहां पे भी तो मैकेनिज्म है कि ये पैसा कंपनी को बैंक को चुकाना पड़ेगा। फिर भी क्या होता है, कंपनी खुद को दिवालिया बना के बैंक का पूरा पैसा खा जाती है, लेके भाग जाते हैं। बैंक 10 करोड़ दिया था, वो 2 करोड़ वसूलने में इनका जोर हो जाता है। तो यहां पे किसानों का भी वैसा ही डर है कि लीगल चीजें हैं, बट हम कंपनी से कैसे लड़ेंगे। इतनी बड़ी कंपनी, इनके पास वकीलों की फौज होती है, वकीलों की फौज तो छोड़ो, ये डीएम एसडीएम को खरीद लेंगे खड़ा खड़ा, डीएम एसडीएम इनके फेवर में फैसला देंगे, हम कैसे इनसे लड़ेंगे। तो यहां पे इनका कंसर्न ये है कि गवर्नमेंट को एक लीगल फ्रेमवर्क बनाना चाहिए। एटलीस्ट इतना तो होना ही चाहिए कि अगर कोई यहां पे लीगल डिस्प्यूट क्रिएट होता है तो गवर्नमेंट लीगल सपोर्ट प्रोवाइड कराएगी किसानों को, एटलीस्ट वकील प्रोवाइड कराएगी, एटलीस्ट उनका फी भरेगी, इस टाइप की चीजें हो ताकि हम इस कंपनी से लड़ पाएं। अदरवाइज तो हम कंपनी से लड़ ही नहीं पाएंगे। कल को कंपनी कह देती है कि हम तो इस लीगल एग्रीमेंट को मानते ही नहीं, तो हम क्या करेंगे, हम कब तक उनसे लड़ पाएंगे। तो ये एक बहुत बड़ा कंसर्न है किसा-, किसानों का, जो मेरे हिसाब से बहुत ज्यादा जेन्युइन है। यहां पे एक डर और है कि ये जो कंपनी है ये मोनोपोली करने लगेगी। मान लीजिए यहां पे 10 किसान है, 10 किसान है, सबकी 10-10 हेक्टेयर, 5-5 हेक्टेयर जमीन है। ये कंपनी वाला आते हैं और कहते हैं इन 9 किसान को इन्होंने पटा लिया या जो भी कर लिया, या फिर नहीं पट रहे हैं तो जबरदस्ती करने लगे कि आप सभी लोगों को अपनी लैंड हमें देनी पड़ेगी, आपको गेहूं की खेती ही करनी पड़ेगी, आपको बटाटा की खेती ही करनी पड़ेगी। ऐसे कर सकते हैं, ये जोर आजमाइश कर सकते हैं, फोर्सफुली कर सकते हैं, पुलिस प्रशासन का यूज लेके कर सकते हैं। साउथ इंडियन मूवी आप देखते होगे ना, तो वहां पे ये भी डर है कि ये लोग क्या करें, अपने फायदे के लिए जो पूरी की पूरी लैंड है कई हेक्टेयर तक खरीद सकते हैं। इससे क्या होगा कि जो किसान है वो अपनी जमीन में ही मजदूरी करने के लिए मजबूर हो जाएगा। इसके लिए गवर्नमेंट ने कोई मैकेनिज्म नहीं बनाया है। तो यहां पे गवर्नमेंट ने एक्सक्यूज दिया है कि अगर ये लीगल फ्रेमवर्क चाहे इस टाइप की एक्टिविटीज होती हैं तो यहां पे एक हैवी फाइन का प्रोविजन किया गया है कि अगर कंपनी सच में गिल्टी फील पाई जाती है, गिल्टी पाई जाती है, तो उनके ऊपर हैवी फाइन लगाया जाएगा। मतलब करोड़ों में, मतलब कई सौ करोड़ों में भी अगर बड़ी कंपनी है तो फाइन लगाया जाएगा। बट इससे किसान जो है वो सेटिस्फाई नहीं हो पा रहा है, उनको लग रहा है कि उनका एक्सप्लॉयटेशन इससे बढ़ जाएगा। तो बेसिकली जो सेकेंड बिल है उसमें मैंने आपको बता दिया कि फायदे क्या हैं किसान के और उनके कंसर्न क्या हैं, तो किस तरीके से गवर्नमेंट इनके कंसर्न को हटा सकती है। और डेफिनेटली अगर ये जो बिल्स बनाए गए हैं अगर वो सही तरीके सही फेथ में अप्लाई किए जाएं तो किसान का फायदा होगा। बट जो रूल्स बनते हैं उनको कितने फेथ में अप्लाई किया जाता है ये हम सभी को पता है, उनका कितना मिसयूज किया जाता है, जो भी उनको उनमें लूप फॉल होते हैं उनको किस तरीके से एक्सप्लॉइट किया जाता है। मतलब आप ये समझ लो कि हमारे देश में अगर आप गरीब हो तो आपको न्याय नहीं मिल सकता, भले ही न्याय के लिए बहुत सारे रूल्स रेगुलेशन हैं। अब हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट और लास्ट बिल की तरफ, जो हमारी थर्ड बिल है, that is talking about the essential commodity. बहुत ही इंपॉर्टेंट बिल है। यहाँ पे क्या कंसर्न है इसको भी हम समझेंगे, फायदे क्या हैं उसको भी हम समझेंगे। और ये किसानों का बहुत बड़ा कंसर्न है ये इससे, और गरीब का, किसान से ज्यादा कंसर्न इससे गरीबों को होना चाहिए, क्योंकि इससे गरीबों को डेफिनेटली नुकसान होने वाला है। आप देखोगे किस तरीके से होगा। पहले आप ये जान लो कि एसेंशियल कमोडिटी होती क्या है, तभी तो समझोगे कि उसमें अमेंडमेंट क्या है। तो आपने कोरोना आया था तो उस टाइम सुना होता, सुना होगा आपने कि गवर्नमेंट ने क्या किया है कि जो ये सैनिटाइजर है या फिर जो बेसिकली उस कोरोना टाइम में जो मेडिसिन यूज हो रही थी या फिर जो मास्क है, इनको एक तरह से एसेंशियल कमोडिटी में डाल दिया है। अब जैसे ही कोई चीज एसेंशियल कमोडिटी आती है ना, उस कमोडिटी पे गवर्नमेंट का कंट्रोल हो जाता है। अब वहां पे गवर्नमेंट रेगुलेट करती है कि वो कमोडिटी का प्राइस क्या होगा, कितने प्राइस में उसको बेचा जाएगा, कितना तक उसका कलेक्शन हो सकता है, कौन उस कमोडिटी को खरीद सकता है, कौन उस कमोडिटी को बेच सकता है। तो मतलब यह होता है कि पूरे मार्केट पे गवर्नमेंट का कंट्रोल होता है एक तरह से। अब गवर्नमेंट इस अमेंडमेंट बिल में जो भी अनाज हैं, पल्सेज हैं, जो ऑयल्स हैं, उनको एसेंशियल कमोडिटी से बाहर रख रही है। पहले ये सारी कमोडिटी कैसी थी, एसेंशियल कमोडिटी थी, तो गवर्नमेंट इसको मैनिपुलेट करती थी कि कौन इसको खरीद सकता है, कौन बेच सकता है, कौन इसको स्टोर कर सकता है, कितना अमाउंट में स्टोर कर सकता है। इसका एक सिंपल एग्जांपल लेते हैं, फिर समझते हैं इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं। सपोज कर लेते हैं ओनियन है। ओनियन इससे पहले, इस बिल से पहले एक एसेंशियल कमोडिटी थी, अब बिल के बाद ये एसेंशियल कमोडिटी नहीं रह जाएगी। तो एसेंशियल कमोडिटी आपने देखा होगा कि गवर्नमेंट छापे मारती थी, अगर प्राइस जैसी ओनियन का बढ़ता था सत्तर अस्सी रुपए किलो हुआ, तो आप न्यूज देखते कि गवर्नमेंट छापा मार के पकड़ती थी लोगों को कि आपने ये स्टोर करके ब्लैक मनी के तरीके से, एक तरह से ब्लैक मार्केटिंग करके आपने इसका प्राइस बढ़ाया है। जैसे ही ओनियन, जैसे ही ओनियन एसेंशियल एसेंशियल कमोडिटी से बाहर होगी, ये रिस्ट्रिक्शन हट जाएगा। अब कोई भी ओनियन खरीद सकता है, कितने भी अमाउंट में स्टोर कर सकता है। अब आप सोचोगे कि किसान का स्टोर से क्या लेना देना है। किसान का स्टोर से लेना देना ये है भाई कि किसान मान लो कोई है ओनियन उगाता है, तो ये क्या करता है, अपनी जितनी भी ओनियन उगाया वो टोटली ओनियन बेच देता है और बाद में ओनियन खरीदने जाता है। और ओनियन का प्राइस अब जो होगा, चूंकि ये एसेंशियल क्वालिटी नहीं है, कमोडिटी नहीं है, तो जो बड़े बड़े पैसे वाले हैं वो क्या करेंगे, ओनियन खरीदेंगे और उसको स्टोर कर लेंगे। ओनियन की जब सप्लाई बढ़ जाएगी और सप्लाई घट जाएगी, डिमांड तो वैसे ही रहेगी, तो डिमांड बढ़ने की वजह से इसका रेट बढ़ जाएगा और जैसे ही रेट बढ़ेगा वो मार्केट में बेचना शुरू करेंगे। तो इससे क्या होगी, ब्लैक मार्केटिंग को बढ़ावा मिलेगा और डेफिनेटली बढ़ेगा, हंड्रेड परसेंट मिलेगा। अभी चूंकि ये एसेंशियल कमोडिटी में है फिर भी इसकी ब्लैक मार्केटिंग होती है। और ये तो मैं यहां पे एक एग्जांपल दे रहा हूं, जब एसेंशियल क्वांटिटी से कमोडिटी से पल्सेज को हटा दिया जाएगा तो उसकी भी ब्लैक मार्केटिंग होगी, ऑयल को हटा दिया जाएगा तो उसकी भी ब्लैक मार्केटिंग होगी, बटाटा को हटा लिया जाएगा तो उसकी भी ब्लैक मार्केटिंग होगी। तो सबकी ब्लैक मार्केटिंग हो सकती है। अब किसान को आप कहोगे किसान को भाई क्या प्रॉब्लम है, किसान तो आलू भी उगाता है, किसान तो दाल भी उगाता है, किसान तो प्याज भी उगाता है, तो रख लेगा अपने खाने के लिए, पहले ही रख लेगा, इसको खरीदना नहीं पड़ेगा। तो बिल्कुल बात आपकी सही है, मगर आपको यह भी ध्यान देना है कि भाई किसान के पास स्टोरेज के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। वो अपने पास अगर पूरे साल के लिए प्याज रखेगा उसकी प्याज सड़ जाएगी तीन चार महीने में, आलू रखेगा आलू भी सड़ जाएगा। हाँ, कुछ चीजें ये स्टोर कर सकता है, दाल रख सकता है, ऑयल रख सकता है, तो कुछ चीजें ये स्टोर कर सकता है, कुछ चीजें नहीं स्टोर कर सकता है। तो इसका कंसर्न है कि जो चीजें हम स्टोर नहीं कर सकते, जिसको पहले हम बेच देते हैं बाद में खुद मार्केट से खरीदते हैं, तो हम बेचेंगे दस रुपया, बाद में जो बड़े इन्वेस्टर हैं उसकी ब्लैक मार्केटिंग करके हम ही को उसको सौ रुपया में बेचेंगे। तो ये एक प्रॉब्लम है। दूसरी चीज यहां पे गरीब का भी प्रॉब्लम है, जो किसान भी नहीं है। कुछ लोग तो ऐसे हैं ना जो गरीब हैं, जो किसान, किसान भी नहीं है, गरीब भी, उनके पास पैसे भी नहीं है, तो उनका भी एक कंसर्न है। जो फूड सिक्योरिटी बिल है उसको भी ये वायलेट करता है। अब ये आदमी तो किसान भी नहीं, बेचारा एक महीने के लिए भी नहीं रख सकता, इसको तो हमेशा प्याज खरीदनी है, तो इसको तो बड़े रेट में खरीदना पड़ेगा। तो इन शॉर्ट इस बिल से ब्लैक मार्केटिंग बढ़ने के चांसेज हैं। ब्लैक मार्केटिंग बढ़ने के चांसेज है, तो सरकार का इस पे सवाल आया है। सरकार ने, सरकार का सॉरी जवाब आया है इस सवाल पे। सरकार ये कह रही है कि अगर हम कुछ ऐसा देखेंगे कि अगर किस कहीं पे ब्लैक मार्केटिंग हो रही है, प्राइस बढ़ रहा है, कुछ भी हो रहा है, तो हम उसे रेगुलेट करेंगे, आप इसकी टेंशन मत लो। मगर फिर से ट्रस्ट प्रॉब्लम आता है, लोगों का भरोसा नहीं है सरकार पे। लोग कह रहे हैं कि जब ये एसेंशियल क्वांटिटी है, कमोडिटी है, तब तो लोग स्टोर कर लेते हैं, सरकार कुछ कर ही नहीं पाती है। प्याज बीस रुपया बिकना चाहिए, बिकती एक सौ बीस रुपया, तब तो सरकार कर ही नहीं पाती है। जब सरकार के पास लीगल राइट्स हैं और लोगों के पास लीगल राइट्स हैं कि वो कंप्लेन कर सकते हैं, तब तो कुछ हो ही नहीं पाता है। जब यहां पे कोई लीगल बाइंडिंग नहीं होगी तब सरकार क्या कर पाएगी, तब तो राम भरोसे होगा सब कुछ। तो फिर से एक ट्रस्ट डेफिसिट है between the government and farmers और जो गरीब लोग हैं उनके बीच में। और इसको लेके स्टेट गवर्नमेंट को भी कंसर्न है। बहुत सारी स्टेट गवर्नमेंट ने भी कहा है कि ये जो फूड सिक्योरिटी बिल है ये उसको वायलेट करती है, सरकार इसको एड्रेस नहीं कर पा रही है।
सरकार ये चाह रही है कि हम पूरे मार्केट को ओपन कर दें, पूरे मार्केट में कंपटीशन आ जाए, लोग अपने हिसाब से खरीदे बेचें, सरकार का जो इसमें कंसर्न है वो सारा चीज़ खत्म हो जाए, सरकार बस इस चीज़ को एडमिनिस्टर करे। तो इन शॉर्ट ये भी एक सरकार की तरफ से ये पॉलिसी बनाई जा रही है कि यहाँ पे भी बड़े मार्केट प्लेयर्स जो हैं वो इन्वॉल्व हों। सरकार तो ये कह रही है कि इससे गवर्नमेंट, इससे बेसिकली क्या होगा, फायदा होगा किसका, किसान का, क्योंकि जो बड़े स्टोरर हैं वो क्या करेंगे, सरकार को बिना डर के वजह से, पहले तो क्या था कि प्याज को लोग स्टोर नहीं कर सकते तो जो बड़े इन्वेस्टर है वो खरीदते नहीं थे, तो किसान के प्याज प्याज सड़ जाती थी पास में, मंडी में प्याज सड़ जाती थी। बट अगर आप लोगों के पास ये डर नहीं होगा तो लोग खरीद के स्टोर कर सकते हैं, तो प्रॉब्लम नहीं होगी, किसान का जो माल है वो बिक जाएगा। और यहाँ पे लोगों का कंसर्न मेरे हिसाब से भी जेन्युइन है, क्योंकि जो ऑर्डिनेंस है, जो बिल है, उसमें ऑलरेडी मेंशन है कि सरकार स्टोरेज पे तब तक कंट्रोल नहीं करेगी जब तक देश में कोई डिजास्टर नहीं आ जाता। देश में सपोज लड़ाई लग गई, तभी सरकार इन लोगों को कह सकती है कि आप इनका स्टोरेज नहीं कर सकते हो। सपोज कहीं पे फ्लड आ गया, कहीं पे बाढ़ आ गया, भूकंप आ गया, अगर कुछ ऐसा डिजास्टर होता है तभी सरकार इन लोगों से कह सकती है कि आप स्टोरेज नहीं कर सकते हो। उससे पहले सरकार के पास लीगल राइट्स नहीं है कि इन लोगों को मना कर सकती है कि आप स्टोर करके ब्लैक मार्केटिंग करके प्राइस नहीं बढ़ा सकते हो। तो एक तरह से इनके पास फ्री हैंड है, जो बड़ी कंपनीज हैं वो एक तरह से ब्लैक मार्केटिंग करेंगी सारे कमोडिटीज का। तो ये एक बहुत बड़ा इशू है, मेरे हिसाब से भी गवर्नमेंट को इस इशू को एड्रेस करना चाहिए और 100% हमारा इतिहास भी ऐसा ही रहा है। मैं एक चीज आपसे जानना चाहूंगा कि आप इस बिल के बारे में क्या सोचते हो, जो भी चीजें हमने डिस्कस किया है उसके बारे में आप क्या सोचते हो, आप भी अपना सुझाव जरूर दो। तो my dear friend, this is the end of this video. मैंने पूरे बिल को एक डिटेल तरीके से आपको समझाया है कि यहाँ पे गवर्नमेंट का पर्सपेक्टिव क्या है, किसानों का कंसर्न क्या है। मैं जरूर जानना चाहूंगा कि यहाँ पे आप क्या सोचते हो, और अगर वीडियो आपको पसंद आई हो, आपको लगता है कि इसको इजी लैंग्वेज में समझाया गया है, तो औरों के साथ शेयर करिए, जो किसान हैं उनको बताइए इस बिल के बारे में, समझने की कोशिश करिए। अगर आपकी भी कोई रिकमेंडेशन है तो जरूर बताइए कि इस बिल को कैसे होना चाहिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best, good luck.